जीतना है तो असफल होने के सारे रास्ते बंद कीजिए पुराने समय की एक कानी है कि महोसर नाम का एक छोटा सा राजी हुआ करता था एक दिन गुपचरो ने राजा को सूचना दी कि पडोसी राजी हम पर हमला करने वाला है गुपचरो ने बताया कि खबर एकदम पकी है सिर्फ तीन दिनों के भीतर पडोसी राजी अपनी विशाल सेना के साथ हम पर हमला कर देगा और उनकी बड़ी सेना के आगे हमारा टिक पाना कटिन है राजा बेहत चिंतित हो गया उसने तुरंत सभा बुलाई और सभी लोगों से सला मांगी कि अब हमारा लोगों का मरना तै हैं अगर किसी व्यक्ति के पास कोई सुझाव है तो वो अपना सुझाओ हमारे साथ साजा कर सकता है राजा की चतुर मंतरी ने कहा राजन अब जब हमारा लोगों का मरना तै ही है तो एक मात रुपाए है कि हमें आजी अपने पडोसी राजे पर हमला कर देना चाहिए राजा बोला मंतरी जी हमारी सेना बहुत छोटी है हम उनका मुकाबला कैसे कर पाएंगे मंतरी बोला राजन पडूसी राजी की अभी युद्ध की तैयارी नहीं हुई है अभी उन पर हमला कर दिया तो वो समल नहीं पाएंगे और हमारे जीतने की उम्मिद ये कुछ बन पाएंगी ऐसे भी अगर हमने हमला नहीं किये तो हमारा विनास्ता हैं क्योंकि कुछ दिनों में पडोसी राजी हम पर कूछ करने वाला है राजा को या बात जच गई उसने तुरंत अपनी सेना को तयार होने का आदेश दिया और राजी के नागरी भी सेना के साथ जुड़कर युद्ध करने के लिए चल दिये पडोसी राज में जाने से पहले सेना को विसाल नदी के उपर बने एक पुल को पार करना था जैसे ही सेना ने पुल को पार करके पडोसी राज में घुसी तो राजा ने उस पुल को आग लगवा दिया और सेना को बोल दिया कि अब हमारे पास वापस जाने का कोई रास्ता नहीं है या तो हमें बिजे प्राप्त करनी है या तो फिर मर कर प्राण त्याग देना है और सफलता हासिल करता है अपनी सफलता के लिए खुद को जोंक दीजिए अपनी आसफलता के बारे में सोचना छोड़ दीजिए क्योंकि आपके पास आसफल होने का कोई आपसन ही नहीं है खुद को आसफल होने से कोई आपसन मत दीजिए डरो नहीं कोई भी समस्या आपकी छमता से बड़ी नहीं है जुट चाहिए सफलता आपकी राह देख रही है